गुजरात राज्यसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की अधिसूचना अब कानूनी पचड़े में फंस गई है। कांग्रेस ने चुनाव को लेकर जारी की गई अलग अलग अधिसूचना के खिलाफ Supreme Court में याचिका दाखिल की, जिस पर आज कोर्ट ने सुनवाई करते हुए इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। तो आखिर क्या है राज्यसभा चुनाव से जुड़ा ये पूरा मामला और आज कोर्ट में क्या कुछ हुआ, इस रिपोर्ट में देखिए।
लोकसभा चुनाव में मिली करारी शिकस्त के बाद कांग्रेस अब राज्यसभा चुनाव में शिकस्त खाने को तैयार नहीं है। यही कारण है कि पार्टी चुनाव आयोग की जारी की गई अधिसूचना के खिलाफ देश के सर्वोच्च न्यायालय पहुँच गई। ये अधिसूचना गुजरात की खाली हुई दो राज्यसभा सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर जारी की गई थी। दरअसल लोकसभा चुनाव में Amit Shah और Smriti Irani ने जीत दर्ज की है, जिसके बाद अब वो लोकसभा के सांसद हैं, लिहाजा राज्यसभा में उनकी जगह खाली हो गई है। राज्यसभा में इन दोनों का कार्यकाल चार चार साल का बचा हुआ था और कांग्रेस चाहती है कि इन दोनों सीटों पर एक साथ चुनाव कराया जाए, लेकिन चुनाव के लिए अलग अलग अधिसूचना जारी की गई है, जिसको लेकर कांग्रेस ने कोर्ट में याचिका दाखिल की। याचिका में लिखा है कि एक ही दिन दोनों सीटों पर अलग अलग चुनाव कराना असंवैधानिक और संविधान की भावना के खिलाफ है। आज कांग्रेस की याचिका पर Supreme Court ने सुनवाई की और चुनाव आयोग को नोटिस जारी किया। Supreme Court ने कहा कि इसमें इलेक्शन पिटीशन जैसी कोई बात नहीं दिखती, ये रिट नहीं है, लिहाजा अनुच्छेद बत्तीस के तहत आती है। सुनवाई के दौरान कोर्ट ये देखेगा कि सीट कैसे खाली हुई, कैजुअल वैकेंसी है या फिर रेगुलर। कोर्ट ने चुनाव आयोग को अपना जवाब दाखिल करने के लिए सोमवार तक का वक्त दिया है, जिसके बाद मंगलवार को अगली सुनवाई होगी। आपको बता दें कि राज्यसभा चुनाव के लिए एक अधिसूचना जारी होने की सूरत में संख्या बल के हिसाब से गुजरात में राज्यसभा का चुनाव जीतने के लिए उम्मीदवार को इकसठ वोटों की जरूरत है। एक ही बैलेट पर चुनाव से उम्मीदवार एक ही वोट डाल पाएगा। ऐसे में कांग्रेस एक सीट आसानी से निकाल लेती, क्योंकि उसके पास इकहत्तर विधायक हैं। लेकिन चुनाव आयोग की अधिसूचना के मुताबिक विधायक अलग-अलग वोट करेंगे और ऐसे में उन्हें दो बार वोट करने का मौका मिलेगा। इस तरह बीजेपी के विधायक, जिनकी संख्या सौ से ज्यादा है, वो दो बार वोट करके दोनों सीटों पर अपना कब्जा कर सकते हैं, जो कांग्रेस कतई नहीं चाहती। खैर, अब चुनाव आयोग कोर्ट में क्या जवाब देता है और कोर्ट उस जवाब पर क्या स्टैंड लेता है, ये देखना दिलचस्प होगा। DB Live की रिपोर्ट।